नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। चैत्र नवरात्रि शुरू होने से पहले घर ले आएँ ये छह चीज़ें, नहीं होगी धन की कमी। दोस्तों, चैत्र माह में आने वाली नवरात्रि को चैत्र नवरात्रि के नाम से जाना जाता है। इस साल यह चैत्र नवरात्रि 2 अप्रैल 2022 दिन शनिवार से प्रारंभ हो जाएगी। शास्त्रों में इस चैत्र नवरात्रि का विशेष महत्व है। नवरात्रि के दौरान माता भगवती के नौ रूपों की पूजा की जाती है। मान्यता है कि यदि आप नवरात्रि के दिनों में नौ रूपों की माता भगवती के नौ देवियों की पूजा आराधना सच्ची मन से और नियमों को ध्यान में रखकर करते हैं तो माता लक्ष्मी जी आपके घर में विराजमान रहती हैं। वास्तुशास्त्र में कुछ ऐसी चीज़ें बताई गई है जिन्हें आप नवरात्रि पर जरूर घर लाएँ। अगर आप नवरात्रि से पहले या फिर आप नवरात्रि के दिनों में अगर ये लाते हैं तो काफ़ी शुभ माना जाता है। इन चीज़ों को घर लाने से आपके घर पर माता दुर्गा की कृपा हमेशा बनी रहेगी। माता लक्ष्मी कृपा आपके घर में धन धान की बरकत होगी। तो आइए जान लेते हैं जिन्हें चैत्र नवरात्रि से पहले आप इन नवरात्रि पर घर लाने पर बहुत अधिक आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी और धन वैभव सुख संपत्ति की प्राप्ति होगी। तो पहली चीज़ है दोस्तों, कमल का फूल। माता लक्ष्मी जी को कमल का फूल बहुत ही पसंद है, इस पर विराजमान रहती हैं। उन्हें कमल का फूल या फिर कमल गट्टे का माला अति प्रिय है। इसलिए मान्यता है कि आप नवरात्रि से पहले या नवरात्रि में कमल का फूल या कमल के गट्टे का आप माला या फूल आप जरूर लेकर आएं और माता लक्ष्मी जी को आप बैठी हुई मुद्रा में तस्वीर में अर्पित कर दें, या फिर आप माता लक्ष्मी जी की बैठी हुई मुद्रा की तस्वीर प्रतिमा घर लाने से माता लक्ष्मी जी अति प्रसन्न होती हैं। इसलिए चैत्र नवरात्रि से पहले या फिर आप नवरात्रि के दिनों में घर पर जरूर लेकर आएं कमल का फूल और माता लक्ष्मी जी को अर्पित करें तो शुभ माना जाता है। कहते हैं कि व्यक्ति के घर में धन धान में वृद्धि होती है। दूसरी चीज़ है बड़ के पत्ते। हिंदू धर्म में आध्यात्मिक दृष्टि से बड़ के वृक्ष का बहुत अधिक महत्व बताया गया है। मान्यता है कि यदि आप नवरात्रि के पहले या नवरात्रि के दिनों में किसी भी बड़ के पत्ते को तोड़कर लाते हैं और उस पर स्वास्तिक बनाकर पूजा स्थल पर रख देते हैं और माता लक्ष्मी जी को अर्पित करते हैं माता दुर्गा जी को, तो नवरात्रि में पूजा के समय देवी माता को चढ़ाते हैं, तो इस उपाय से आप पर देवी माता दुर्गा की कृपा हमेशा बनी रहेगी, कभी भी धन की कमी नहीं होगी और आपका घर हमेशा धन धान से भरा रहेगा। तीसरी चीज़ है लक्ष्मी गणेश जी का सिक्का, चांदी का सिक्का। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार आप माता लक्ष्मी जी और गणेश जी के चांदी का सिक्का लेकर आए हैं सोने का, और नहीं है तो आप इस दिन एक रुपए का सिक्का भी लेकर आ सकते हैं चांदी का, या चांदी का बना चौकोर लेकर आएँ तो शुभ माना जाता है। शास्त्रों के अनुसार यदि आप नवरात्रि पे लक्ष्मी गणेश जी के सोने चांदी के सिक्के खरीद कर घर लाते हैं, पूजा स्थल पर आप स्थापित करते हैं, इनकी पूजा करते हैं, तो इससे आपके घर परिवार पे आर्थिक तंगी दूर होगी और आपको माता लक्ष्मी की विशेष कृपा प्राप्त होगी और माता दुर्गा जी की। चौथी चीज़ है मोर का पंख।
देवी सरस्वती का वाहन मोर है, इसलिए नवरात्रि के दौरान घर में मोर पंख ज़रूर लेकर आएँ। कहा जाता है कि यदि आप नवरात्रि में मोर का पंख लेकर आते हैं तो घर में पॉजिटिव एनर्जी बनी रहती है और यदि इसे आप घर के पूजा स्थल पर रखते हैं तो इससे आपके जीवन में विद्या धन की कमी कभी नहीं होती है। पांचवी चीज़ है केले का पौधा। शास्त्रों में केले का पौधा भी पूजनीय और आर्थिक परेशानियों को दूर करने वाला बताया गया है। माना जाता है कि नवरात्रि के दौरान केले का पौधा ज़रूर अपने घर पर लगाएँ, गमले में लगा कर रखें तो शुभ होता है। इससे पैसों की कमी नहीं होती है। माता लक्ष्मी की कृपा बरसती है, गरीबी दूर होती है और माता रानी का आशीर्वाद हमेशा आप पर बना रहता है। छठवीं चीज़ है शंख पुष्पी की जड़, या फिर आप चाहें तो जैसे आपको ये नहीं मिलता तो आप इस दिन थोड़ी सी धनिया लेकर आएँ और माता लक्ष्मी को अर्पित कर दें तो काफ़ी विशेष लाभ होता है। या फिर आप चाहें तो इस दिन आप माता लक्ष्मी जी के लिए कौड़ी लेकर आएँ और माता लक्ष्मी को कौड़ी अर्पित कर दें तो इससे भी माता लक्ष्मी जी विशेष कृपा बरसेगी और माता दुर्गा जी की भी कृपा बरसेगी। दोस्तों, चैत्र नवरात्रि में नौ रूपों की माता जी की आराधना की जाती है, जिससे आपके घर में अनेक प्रकार के सुख सुविधाएँ प्राप्त होती है। या फिर आप चाहें तो इस दिन आप कुछ लेकर आए या ना आए, आप माता लक्ष्मी जी की चरण पादुका ज़रूर लेकर आएँ, चरण पादुका लेकर आएँ। या फिर आप चाहें तो इस दिन माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए और माता दुर्गा जी को प्रसन्न करने के लिए एक लाल चुनरी लेकर आएँ और माता दुर्गा जी को चुड़ा ओढ़ा दें तो लाल चुनरी को लेकर आने से भी विशेष कृपा बरसती है, लाभ होता है। तो दोस्तों, चैत्र नवरात्रि शुरू होने से पहले अपने घर लेकर आएँ जरूर ये छह चीज़ें, नहीं होगी कभी भी धन की कमी, धन का अंबार लगेगा, माता रानी की कृपा बरसेगी। दोस्तों, वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय महारानी, जय माता रानी, जय माँ दुर्गे, जय माँ लक्ष्मी।